नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडेय। आज का दिन बेहद खास है क्योंकि आज से सावन की शुरुआत हो रही है और इसलिए भी खास है क्योंकि आज सुबह पाँच बजकर सैंतालीस मिनट पर चंद्र ग्रहण समाप्त हुआ है। इस साल का अंतिम चंद्र ग्रहण आज रात में शुरू हुआ था, जो कि आज अर्ली इन the morning पाँच बजकर सैंतालीस मिनट पर समाप्त हो चुका है। तो चंद्र ग्रहण की समाप्ति और सावन की शुरुआत का एक ऐसा कनेक्शन है जो हम सबके जीवन को बहुत अच्छा कर सकता है, बहुत अच्छा बना सकता है। क्या है ये पूरा मामला, इस पर चर्चा करेंगे। चाल चक्र में आज क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। चाल चक्र में आज बात करेंगे कि चंद्र ग्रहण के बाद किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि कुछ ही घंटे हुए हैं अभी चंद्र ग्रहण के समाप्त हुए, तो किन बातों का ध्यान हम रखेंगे। सावन के महीने में कैसे आपका भाग्य चमकेगा और सावन के महीने से आपके भाग्य का क्या कनेक्शन है, भाग्य को मजबूत करने के लिए सावन के महीने में क्या करेंगे, इस विषय पर आज बात करेंगे। चंद्र ग्रहण आज सुबह पांच बजकर सैंतालीस मिनट पर समाप्त हुआ और कल रात में और कल दिन भर हमने आपको जानकारी दी कि चंद्र ग्रहण जब समाप्त होगा तो उसके बाद आप क्या करेंगे। लेकिन बहुत सारे हमारे भाई ऐसे होंगे, बहुत सारी हमारी बहनें ऐसी होंगी जो रात की ड्यूटी के बाद थक करके आकर के सो गए होंगे और शायद अब उनकी आंख खुली होगी तो उनको लग रहा होगा कि चंद्र ग्रहण का बुरा असर हमारे जीवन पर पड़ेगा, हम सबके ऊपर पड़ेगा, अब क्या करें, समय तो बीत गया। ऐसा बिल्कुल नहीं है, समय अभी नहीं बीता है, अभी आपके पास पूरे दिन भर का समय है। आप चंद्र ग्रहण के पश्चात कुछ विशेष उपाय आज के दिन में कर सकते हैं और ये बाबा की बड़ी कृपा है, भगवान शिव का बड़ा आशीर्वाद है कि चंद्र ग्रहण के बाद तुरंत आ गई शिवरात्रि, सावन आ गया, पवित्र समय आ गया। तो अगर आप चंद्र ग्रहण के बाद भगवान शिव की पूजा करें तो निश्चित रूप से चंद्र ग्रहण का कोई भी बुरा असर, कोई भी बुरा प्रभाव आपके ऊपर नहीं पड़ेगा। सवाल यह है कि चंद्र ग्रहण के बाद क्या करना चाहिए, क्या करें। देखिए, चंद्र ग्रहण आज सुबह यानी सत्रह जुलाई को प्रातःकाल पांच बजकर सैंतालीस मिनट पर समाप्त हो चुका है, पूरी तरह से मोक्ष हो गया।
अब इस समय के बाद आप स्नान करें। आप अगर अभी तक नहीं नहाए हैं तो हमारे कार्यक्रम को देखने के बाद आप स्नान कर लीजिएगा। सादे जल से या गुनगुने पानी से, जल में थोड़ा सा गंगा जल मिला लीजिएगा। स्नान करने के बाद अपने पूजा स्थान को साफ सुथरा करिए। देवताओं की जो मूर्तियां हैं, चूंकि ग्रहण काल में मूर्ति पूजा वर्जित होती है, इसलिए ग्रहण काल के समाप्त होने के बाद मूर्तियों पर भी गंगा जल छिड़का जाता है, उनकी साफ सफाई की जाती है। पूजा स्थान को साफ करें। इसके बाद पूरे घर में गंगा जल छिड़कें, गंगा जल का पूरे घर में छिड़काव करें, तब जाकर के आपका घर शुद्ध होगा, पवित्र होगा, नकारात्मक ऊर्जा से मुक्त होगा। इसके बाद अपने घर से एक लोटा जल ले लें। घर का जल ही शिवलिंग पर चढ़ेगा, ऐसा नहीं कि मंदिर का जल लेके ही मंदिर में चढ़ा दिए। घर से एक लोटा जल ले लें और इसको लेकर के शिव मंदिर जाएं, भगवान शिव को जल की धारा अर्पित करें और इसके बाद शिवलिंग की अर्ध परिक्रमा करें। शिवलिंग की पूर्ण परिक्रमा नहीं की जाती, तो शिवलिंग की अर्ध परिक्रमा करें। इसके बाद भगवान शिव से हाथ जोड़ करके प्रार्थना करें कि हे प्रभु, अगर मेरे ऊपर चंद्र ग्रहण का कोई बुरा असर पड़ने वाला है, मेरे जीवन पर, मेरे लोगों पर, मेरे सगे संबंधियों पर, मेरे कुटुंबियों पर, तो हे प्रभु उस बुरे प्रभाव को दूर करो। भावी मेटि सकहि त्रिपुरारी, भगवान शिव की कृपा से निश्चित रूप से इसका प्रभाव समाप्त हो जाएगा। इसके बाद किसी निर्धन व्यक्ति को सफेद वस्तुओं का दान करें, जैसे चावल है, चीनी है, दूध है, आटा है, नारियल है, इसका दान करना आपके लिए बेहतर होगा। और अगर ये उपाय आप आज के दिन में करते हैं तो चंद्र ग्रहण का अशुभ प्रभाव आपके ऊपर नहीं पड़ेगा। देखिए, चार राशियों पर इस ग्रहण का विशेष प्रभाव है। धनु राशि, मिथुन राशि, मकर राशि और कर्क राशि। इन चार राशि के लोगों को तो आज ये उपाय जरूर ही करना चाहिए, अवश्य ही करना चाहिए। मेष राशि, वृष राशि, मिथुन राशि, कन्या राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि और मीन राशि, इन लोगों को उपाय करना बेहद जरूरी है, क्योंकि इनके लिए ग्रहण के प्रभाव या तो मध्यम हैं या तो अशुभ हैं। और अगर हम आगे से चल करके देखें तो कर्क राशि, सिंह राशि, मकर राशि और कुंभ राशि पर ग्रहण का प्रभाव थोड़ा बेहतर है, थोड़ा इंप्रूव्ड है, तो इनको इसका फायदा मिल सकता है। लेकिन सभी राशि के लोगों को आज भगवान शिव की पूजा जरूर करनी चाहिए। एक तो सावन में आप भाग्य बदल सकते हैं इसलिए, और दूसरा इसलिए कि चंद्र ग्रहण का अगले पंद्रह दिन में एक प्रतिशत भी बुरा असर आपके ऊपर ना पड़े। ये बात समझ गए?
अब बात कर लेते हैं सावन की। सावन के महीने का आखिर भाग्य के साथ क्या कनेक्शन है, क्या किस्मत कनेक्शन है सावन का? हम कह रहे हैं ना कि सावन के महीने में आप अपने भाग्य को बदल सकते हैं।